नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kisan Advice पर। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं कि अपने पशु गाय व भैंस को हीट में कैसे लाएं। यह अपना पशु बार बार रिपीट हो रहा है और हीट में नहीं आ रहा है, तो उसके लिए मैं आपको बड़ा ही खास फॉर्मूला बताने वाला हूं, जिसके लिए हमें जेब से कोई पैसा खर्च नहीं करना। हमारे घर पर यह सारी चीज़ें आसानी से मिल जाएंगी और बड़ा खास फॉर्मूला 95% काम करता है। उसके लिए भी जो पशु रिपीटर होगा और जो पशु हीट में नहीं आते उनके लिए भी है। इस फॉर्मूले को यदि आप पूरा देखते हैं और पूरा सुनते हैं और 100% अपने पशु पर लागू करते हैं तो निश्चित ही आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, इस फॉर्मूले में सबसे पहले जो चीज़ लेनी है वह है एलोवेरा, जिसको हम ग्वार पाठा भी बोलते हैं। यह जिसका आप चित्र भी देख रहे हैं, इसका हमें क्या करना है तो इसके हमें दो पत्ते लेने हैं। दो पत्ते लेकर के उनके ऊपर का छिलका हम उतार लेंगे और उनका गुद्दा निकाल लेंगे। बिल्कुल आसानी से इसका छिलका उतर जाता है। जब चाकू से हम आलू छीलते हैं बिल्कुल उसी प्रकार इसका छिलका भी उतर जाता है। तो दो पत्तों का गुद्दा निकाल कर अपने पशु को खिलाएंगे। कितने दिन खिलाएंगे? सात दिन लगातार हमें इसे खिलाना है। किस समय खिलाना है? तो सुबह के समय जब पशु खा पी कर पानी पी लें उसके बाद अपने पशु को यह खिला देंगे। और किस तरह खिलाएंगे? तो यह चौकर में मिलाकर भी खिला सकते हैं। किसी भी तरह पशु इसको आसानी से खा लेता है, क्योंकि इसमें जो कड़वापन होता है वो छिलके के ऊपर ही होता है। तो पशुपालक भाइयों, जो पत्तों का गुदा निकाल कर लगातार सात दिन अपने पशु को खिलाएंगे सुबह के समय, और शाम के समय अपने पशु को क्या खिलाएंगे? तो दोस्तों 200 ग्राम के आसपास हमें काले चने लेने हैं। और ये जिसका आप साइड में चित्र भी देख रहे हैं, काले चने हमें रात में 10 घंटे पानी में भिगो कर रखने हैं और फिर उन्हें 12 से 13 घंटे भीगे हुए सूती कपड़े में बांध कर आप रख दें या किसी हैंगर वगैरह पर टांग दें। जब चने फूट जाएं, कहने का मतलब है अंकुरित हो जाएं, तब अपने पशु को खिलाने हैं। 200 ग्राम ये कितने दिन खिलाने हैं? तो दोस्तों 15 दिन अपने पशु को खिलाने हैं। अब बात आती है कि उसके बाद पशु हीट में कब आएगा। दोस्तों, जब आपका पशु रिपीट कर गया है तो रिपीट करते ही आप यह चालू कर दें, सात दिन एलोवेरा खिलाएं और पंद्रह दिन तक आप काले चने खिलाएं। और यदि पशु हीट में नहीं आ रहा है तो आप इसे कभी भी इसको शुरू कर सकते हैं। उसके बाद बात आती है कि यह नुस्खा पशुओं को 10 में से 8 पशुओं के ऊपर यह फार्मूला आजमाया हुआ है और इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को यदि आपने पूरा देखा और समझ लिया है तो दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें और आप फेसबुक, व्हाट्सएप जहां भी शेयर कर सकते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि पशुपालकों के साथ यह वीडियो जो आम समस्या बनी इसका निदान इनको वीडियो को देखकर हो सके। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो साइड में सब्सक्राइब बटन लिखा है, दबाएं और मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय किसान।